नवस्कार, MPLive के इस बुलिटिन में आपका स्वागत है, मैं हूँ आपके साथ आकाश सोनी और अपखबरें विस्तार से प्रदेश के उर्जा मंतरी पारस जैन ने दो जनवरी नए वश में खरगोन के बढ़वा स्थित 33-11 के वी उपकेंद्र का लोकारपन किया इसके साथ ही उर्जा मंतरी ने बागफल जगतपुरा शेतर के घरेलू और क्रशियो भोकताओं को भी बिजली की सुविधा प्रदान की मंगलवार की उर्जा मंतरी जैन ने सौभाग्य योजन अंतरगत बागफल जगतपुरा शेत्र में कारगरम के तहे 34 घरीलू भुकताओं को प्रमानपत्र भी वित्रित किये इसके अलावा बड़वा के अध्योगिक शेत्र के भुकताओं को बिजली आपपूर्ती के लिए प्रतक से बनाये गए उपकेंदर का लोकारपन भी किया मुक्य सचे बसंद प्रताप से ने राश्टपती के 8 जनवरी को चित्रकूट आगबान और प्रधानमंत्री के 7 जनवरी को गौलियर आगबन की तयारियों की समिक्षा की उन्होंने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये गवालियर और सतना के कलेक्टर से तयारों के संबन में जानकरी ली प्रधानमंत्री 7 जनवरी को गौलियर पहुंचेंगे विटेकनपूर में आयोजित राज्यों के पुलिस महारदिश्कों के वाशिक शम्मेलन में भाग लेंगे और 8 जनवरी को गौलियर से प्रस्तान करेंगे राज्टपती 8 जनवरी को चितरकूट में आयोजित विविन कारिक्रमों में भाग लेंगे प्रदेश पे कुपोशित बच्चों की पहचान के लिए 18 दिसंबर से 27 जनवरी 2018 तक चलाय जा रहे को पोशित बच्चों को ढूंड कर पास के विकास खंड या जिलह स्तरी अस्पताल में निशुल को उपचार की वबस्ता कर रही है तीन लाग सेहतीस जार साथ सो तीस बच्चों को विटामिने की खुराग दी गई है जगत गुरु आदिश अंगरचार की प्रतीमा स्थाबित करने के उद्देशे से धादू संग्रहन और समाज में जन जाकरती लाने के लिए एकात्मयात्रा निकाली जा रही है अशोग नगर जिले में एकात्मयात्रा की प्रवेश होने पर जिले के ग्राम पीली घटा पर एकात्मयात्रा का भव्य स्वागत वधायक गोबिलाल जाटाओ और कलेक्टर बी आइस जामो द्वारा किया गया इस ब्रुटेन फिलाल इतना ही बागते खबरों के लब देखते हैं अश्टीवी नमस्कार